गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं हूँ आपके एजुकेटर पूर्णिमा अतर सिंह और आज हम करेंगे हिंदी की वर्कशीट नंबर सेवन। बहुत ही अच्छी कविता है, काव्यांश है। इसमें मजदूर के बारे में बताया गया है। मजदूर खुद कहता है कि मैं मजदूर, मुझे देवों की बस्ती से क्या, अगिनत बार धरा पर मैंने स्वर्ग बनाया। वो कहता है मैं ही धरा पर, मैं ही पृथ्वी पर स्वर्ग बना रहा हूँ। क्यों? क्योंकि बिना मजदूर के तो कोई भी काम संभव नहीं है। चाहे कितना बड़ा भी महल है, कोई भी कितना बड़ा होटल है, कोई भी आ, बहुत ही अच्छे से जो भी चीज़ बनी है वो मजदूर की सहायता से ही बनी है। अंबर पर जितने तारे उतने वर्षों से मेरे पुरखों ने धरती का रूप संवारा। वो कहता है अंबर पर जितने तारे हैं ना उतने सालों से, उतने सालों से मैं जो मेरे पूर्वज हैं वो धरती का क्या कर रहे हैं, रूप संवार रहे हैं। और अभी आने वाली सदियों में भी मेरे वंशज धरती का उद्धार करेंगे। आने वाले समय में भी मजदूर जो है अपना योगदान देते रहेंगे। इस प्यासी धरती के हित में ही लाया था हिमगिरी चीर सुखद गंगा की निर्मल धरा। तो कह रहा है कि इस प्यासी धरती के सहायता के लिए, इसके सुख के लिए ही मैं हिमालय से गंगा को चीर कर लेकर आया था, क्योंकि रास्ते तो मजदूर ही बनाते हैं। मैंने रेगिस्तानों की रेती धो धोकर बंध्या धरती पर स्वर्ण पुष्प खिलाए हैं। वो कहता है कि मैंने जो बंजर जमीन थी उसको उर्वरक बना दिया है, उसको उपजाऊ बना दिया है, ठीक है, खाद मिलाकर और उसको उसमें और ज़्यादा काम करके तो पुष्प खिलाए हैं उसने। अब देखिए अगणित धरा, अंबर, वंशज, हिमगिरी, बंध्या, तो इन शब्दों के आपको अर्थ लिखने हैं। पहले आप कविता को ध्यान से पढ़ेंगे। पहले बच्चा सबसे पहली चीज़ जो आप लोगों को सीखनी है वो क्या सीखना है, ध्यान से पढ़ना। जब हम ध्यान से पढ़ने लग जाते हैं तो चीज़ों को ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती, डायरेक्ट हमारे दिमाग में बैठ जाता है। मजदूर द्वारा धरती पर स्वर्ग बनाने से क्या तात्पर्य है? अंबर पर जितने तारे उतने वर्षों से पंक्ति में कवि क्या कहना चाहता है? उपयुक्त कविता किन लोगों की मेहनत की बात करती है? उपयुक्त कविता के उपयुक्त शीर्षक देना है आपको। इन तीन, इनके तीन तीन प्राइवेट शब्द लिखने हैं, ठीक है। इसके बाद चलिए इसके कर लेते हैं question answers. I hope so कि आपको अच्छे से समझ में आ रहा है, इंटरेस्टिंग भी लगता है। हिंदी वैसे आप लोग अच्छे से पढ़ते ही हो, तो चलिए इसके क्वेश्चन आंसर्स कर लेते हैं। यहाँ पे निम्नलिखित शब्दों के अर्थ यहाँ पे देखेंगे आप। अगणित, ठीक है, अगणित में क्या आ जाएगा, जिसे गिना ना जा सके, ठीक है। धरा पृथ्वी होती है, अंबर आकाश होता है, वंशज किसी विशेष वंश से उत्पन्न, ठीक है। हिमगिरी हिमालय पर्वत को कहते हैं, बंध्या बंजर जो पैदा करने में असमर्थ हो, ठीक है ना। मजदूरों द्वारा धरती पर स्वर्ग बनाने से क्या तात्पर्य है? मजदूरों द्वारा धरती पर स्वर्ग बनाने से तात्पर्य है कि मजदूरों ने पृथ्वी पर हर क्षेत्र के विकास में योगदान दिया है, सहयोग दिया है, और उन्होंने अपने जो सहयोग है उसी से पृथ्वी को उपजाऊ बनाया। तो आप इसको थोड़ा सा और बड़ा करके भी लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। अंबर पर जितने तारे इतने वर्षों से पंक्ति में कवि क्या कहना चाहता है? प्रस्तुत पंक्ति में कवि कहना चाहता है कि कि ये से नहीं आएगा कि अनगिनत वर्षों से ही मजदूरों के पूर्वजों ने धरती को विकसित किया है, ठीक है। उपयुक्त कविता में किन लोगों की मेहनत की बात की गई है? उपयुक्त कविता में मजदूरों की मेहनत की बात की गई है। उपयुक्त कविता के उपयुक्त शीर्षक दीजिए। धरती के विकास में मजदूरों का योगदान या धरती को संवारने में मजदूरों का योगदान, आप कुछ भी लिख सकते हैं। शीर्षक हमेशा ज़रूरी नहीं है सभी बच्चों का सेम हो, शीर्षक थोड़ा थोड़ा वेरी कर सकता है, डिफरेंट हो सकता है, क्योंकि हर बच्चे की सोचने का तरीका थोड़ा सा अलग होता है। लेकिन हाँ, यहाँ पे मजदूर तो आएगा ही आएगा आपके शीर्षक में, ठीक है, और धरती भी। निम्न शब्दों के तीन तीन पर्यायवाची शब्द लिखने हैं। धरती जमीन होती है, पृथ्वी होती है, धरा होती है, वसुंधरा होती है, ठीक है। गंगा, मंदाकिनी, भागीरथी, देवपाग, पुष्प, फूल, सुमन, कुसुम, ये हमारे हो गए किसके, क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया। तो बच्चा देखो, अभी आप लोगों के लिए जैसे जैसे हमारे चैप्टर कंप्लीट होते जा रहे हैं तो आप लोग कहते हो कि मैम क्विज भी हमारा होना चाहिए, हमारे टेस्ट होने चाहिए, इसीलिए ताकि आप लोगों की फर्स्ट यूनिट टेस्ट की जो है तैयारी अच्छे से होती रहे, तो उसकी प्रिपरेशन के लिए आपके लिए मैथ, साइंस और एसएसटी का FREE TEST है, बिल्कुल फ्री है अनअकैडमी पे। ये FREE TEST जो है मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे को होता है छः बजे, ठीक है ना। ये दो जुलाई से लेकर तीस जुलाई तक होगा। इसमें तीन लेसन होंगे और तेरह टेस्ट होंगे, तो आप इसका बिल्कुल फ्री में फ़ायदा उठा सकते हैं। और कैसे, आपको कोड यूज़ करना है PURNIMA10, ठीक है। लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, लिंक को क्लिक करेंगे, PURNIMA10 कोड को डालेंगे और वैसे भी PURNIMA10 कोड से आप कोई लाइव क्विज को अनलॉक कर सकते हैं, स्पेशल क्लास को, क्लास को अनलॉक कर सकते हैं एंड टेन परसेंट डिस्काउंट भी पा सकते हैं। तो जो आपका टेस्ट होगा उसमें बीस क्वेश्चन आएंगे, जो कि हर एक क्वेश्चन एक एक मार्क्स का होगा और आपको फोर्टी फाइव मिनट्स मिलने वाले हैं पूरा करने के लिए। टेस्ट किस किस का होने वाला है, मैथ, साइंस और एसएसटी का। तो आप अच्छे से इसको अटेंड करिएगा, क्योंकि इससे जितने ज़्यादा हम क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं उतना ज़्यादा हमारे कंसेप्ट अच्छे होते हैं, ठीक है बच्चों। आई होप सो आपको पढ़ाया हुआ समझ में आया है। जो बच्चे नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियोस को शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि, ताकि वो लोग भी पढ़ाई कर सकें। एंड टेलीग्राम चैनल को भी फॉलो कर लेना, सो दैट आपको जो भी, अ, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मुझसे रिलेटेड होती है उसके अपडेट आपको मिलते रहें। Thank you, have a nice day, may God bless you.